वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। ये क्लास है हमारी मॉडर्न इंडिया की और मॉडर्न इंडिया में आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं प्रमुख नागरिक विद्रोह या जन विद्रोह, और इसी को हम आगे बढ़ाएंगे, फिर हम पढ़ेंगे प्रमुख जनजाति विद्रोह। तो ये प्रमुख नागरिक विद्रोह हैं जो नागरिकों ने किए हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये, आज हम इनके बारे में बात करेंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एस सी एस का अपना एप्लीकेशन आ चुका है। आप प्ले स्टोर से जाकर के studyforcivilservices का एप्लीकेशन डाउनलोड कर चुके हैं, मतलब आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, अभी तो नहीं किया होगा। आ, ये जन्माष्टमी के अवसर पे कल लॉन्च हुआ है, तो आप लोग इसको डाउनलोड करिए। और जो भी, और ये हमने एप्लीकेशन बनाया है हमारी टीम ने, ये बिल्कुल इस आधार पर बनाया गया है कि जो भी डिमांड्स होती हैं बच्चों की, जैसे उन्हें पापा वीडियोस चाहिए होते हैं, उन्हें पीडीएफ चाहिए होते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए होते हैं, वो सारे के सारे अब आपको एक ही जगह मिल जाएंगे। वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, फुल सॉल्यूशन आपको एक ही जगह मिल जाएगा। जितनी भी आपकी क्वेरीज होती हैं कि पापा वीडियोस कहाँ हैं, प्लेलिस्ट कहाँ है, RO/ARO की प्लेलिस्ट किधर है, हिंदी की प्लेलिस्ट किधर है, साइंस की किधर है, सब आपको एक ही जगह मिल जाएगी। तो अभी जाइए प्ले स्टोर पर जाकर के एस सी एस को डाउनलोड करिए, सर्च करिएगा studyforcivilservices। और हाँ, एक चीज़ और, 5 स्टार रेटिंग देना इसको मत भूलना, इतना तो आप कर ही सकते हो। तो जाना, इसको डाउनलोड करिए और 5 स्टार रेटिंग इसको दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला विद्रोह है हमारे पास सन्यासी विद्रोह। देखो दो चीजें ध्यान रखनी है इसमें, कब हुआ है, कहाँ हुआ है और रीजन, और अगर कोई बड़ा नेता इससे जुड़ा हुआ है तो वो याद रखना। तो सन्यासी विद्रोह का समय है 1763 से सन 1800। क्षेत्र हम देखें तो बिहार और बंगाल में ये आंदोलन हुआ है, ठीक है। नेता अगर हम देखें तो नेता इसके माने जाते हैं कैना सरकार। हालांकि ये इतने कोई फेमस नहीं है, और चूंकि सन्यासी ही विद्रोह कर रहे हैं तो इसका कोई विशेष नेता इसमें हम नहीं कह सकते। विद्रोह क्यों कर रहे हैं सन्यासी, तो ध्यान रखना इनके विद्रोह का कारण है तीर्थ यात्रा पर लगने वाला कर। अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने तीर्थ यात्रा पर टैक्स लगा दिया। अब चूंकि बाबाओं का काम तीर्थ यात्रा करना ही होता है, सन्यासियों का काम तीर्थ यात्रा करना ही है, उस पर भी अंग्रेज सरकार टैक्स ले रही है, इसलिए इन लोगों ने विद्रोह कर दिया, ध्यान रखना। पेपर में यह भी पूछा जाता है कि जो सन्यासी विद्रोह लोग कर रहे हैं ये किसके शिष्य हैं, तो ध्यान रखना सन्यासी विद्रोह करने वाले जो लोग हैं ये शंकराचार्य के शिष्य हैं, ठीक है। और ये भी पूछ लेता है कि इनका संबंध किस संप्रदाय से है, क्योंकि शंकराचार्य तो बहुत बड़े हैं, इनके बहुत सारे संप्रदाय हैं, अ, मतलब इनके बहुत सारे संप्रदाय हैं, टोटल 10 से भी ज़्यादा संप्रदाय हैं जिसमें बटे हुए हैं शंकराचार्य के शिष्य। तो उनमें से ये लोग गिरि संप्रदाय से हैं, ये भी ध्यान रखना, गिरि, ठीक है। तो शंकराचार्य के शिष्य हैं, गिरि संप्रदाय से हैं। और जो टैक्स लगा दिया गया है सरकार के द्वारा तीर्थ यात्राओं पर, उसके विरोध में ये लोग विद्रोह कर रहे हैं। ध्यान रखना, ये जो आंदोलन है सन्यासी विद्रोह, इसका उल्लेख हमें आनंद मठ में भी मिलता है, जिसको लिखा है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। फकीर विद्रोह देखिए सत्रह सौ छिहत्तर से सत्रह सौ सतहत्तर, ठीक है, इसके विद्रोह करता है मजनून शाह, इसका क्षेत्र बंगाल है और ये पूरी तरह से एक धार्मिक आंदोलन था, तो कुछ खास इसमें ऐसा नहीं है। फिर है चुआर विद्रोह। चुआर विद्रोह देखो सत्रह सौ छियासठ से अठारह सौ सोलह, नेता है इसके जगन्नाथ, क्षेत्र है बंगाल और बिहार, रीजन लगान में वृद्धि भूराजस्व सरकार ने बढ़ा दिया। आगे देखो रामोसी विद्रोह देखो भाई, रामोसी विद्रोह हुआ है 1822 से अठारह सौ उनतीस तक, ठीक है। और रामोसी विद्रोह का जो क्षेत्र है ये है पश्चिमी घाट महाराष्ट्र, ध्यान रखना, ठीक है। और इसके जो नेता हैं वो हैं चित्तर सिंह, और एक नेता इसमें और भी हैं जिनका नाम है नरसिंह दत्तात्रेय, ठीक है। तो रामोसी जो लोग हैं ये पश्चिमी घाट में रहने वाली एक जनजाति है जिसने अंग्रेजी सरकार के खिलाफ विद्रोह कर दिया। फिर है पागलपंथी विद्रोह। पागलपंथी विद्रोह का समय है 1825 से 1827, ठीक है। क्षेत्र है इसका बंगाल और नेता है टीपू मीर, ध्यान रखना, ठीक है, टीपू मीर। क्षेत्र इसका असम है और इसके साथ साथ बंगाल भी है, दोनों ही लिख लो, दोनों ही है, याद रखना, ठीक है। तो इसका क्षेत्र बंगाल भी है और असम भी है। पागलपंथ बेसिकली क्या है, इसका नाम पागलपंथ या पागलपंथी क्यों है? तो एक्चुअल में पागलपंथ एक अर्धधार्मिक संप्रदाय है जिसे उत्तरी बंगाल के करम शाह ने चलाया था, ठीक है। उत्तरी बंगाल में रहने वाले एक व्यक्ति जिनका नाम था करम शाह, उन्होंने एक संप्रदाय चलाया, उस नाम को, उसको उन्होंने नाम दिया पागलपंथ, और इसी संप्रदाय के मानने वाले लोगों ने चलाया पागलपंथी विद्रोह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारे पास कोल विद्रोह, समय है 1831 से 1832। कोल विद्रोह ध्यान रखना। कोल विद्रोह कहाँ पर हुआ है? तो आ, कोल विद्रोह हुआ है साथियों छोटा नागपुर के क्षेत्र में, ठीक, जिसके अंतर्गत आते हैं सिंहभूमि, हजारीबाग, पलामू इत्यादि क्षेत्र आते हैं। नेता कौन है इसके? तो इसके नेता हैं दो लोग, एक का नाम याद रखना, पहले हैं बुद्धू भगत और दूसरे हैं गंगा नारायण। रीज़न क्या है? तो रीज़न है कि ये लोग जो आदिवासी लोग हैं, ये लोग क्या करते थे, चावल से शराब बनाते थे, ठीक है। बाद में सरकार ने क्या किया, बाद में सरकार ने 1822 में नियम बना दिया कि कोई भी व्यक्ति अब घर पे शराब नहीं बनाएगा, और शराब बनाएगा तो फिर उसको सरकार को बताना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। अब चूंकि शराब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए इन लोगों ने क्या किया, सरकार के खिलाफ विद्रोह कर दिया कि आप हमें शराब क्यों नहीं बनाने दे रहे हो, इस वजह से इन लोगों ने विद्रोह कर दिया।
अगला हमारे पास विद्रोह है साथियों संथाल 1855 से 1856। संथाल विद्रोह काफ़ी फेमस है साथियों। क्षेत्र क्या है इसका? तो क्षेत्र है बेसिकली बिहार और बंगाल इसका क्षेत्र है, ठीक है। मतलब अगर हम देखेंगे एक आपको बताना पड़े तो फिर आप बताना बिहार इसका क्षेत्र है, भागलपुर के आसपास का इलाका है, ठीक है। और नेता कौन है इसके? तो नेता है सीधू और कानू, ठीक है। सीधू और कानू नेता है। रीज़न क्या है? तो रीज़न है जंगलों पर अंग्रेजों का कब्जा। अगर आप समय देखो 1855 1856, तो ये वो समय है जब भारत में रेल आ रही है। रेल को चलाने के लिए, रेल की पटरियां बिछाने के लिए, डिब्बे बनाने के लिए हमें चाहिए लकड़ी, और लकड़ी लेने के लिए जब अंग्रेज जंगल में गए तो वहाँ पर उनका सामना हुआ आदिवासियों से। आदिवासियों को लगता था कि जंगल और ज़मीन उन्हीं की है, उस पर किसी अन्य का अधिकार नहीं है, बट अंग्रेजों ने समझाया कि जंगल तुम्हारा नहीं है, सरकार की संपत्ति है। और फिर जब अंग्रेजों ने जंगल को ठेके पर देना शुरू कर दिया तो विद्रोह शुरू हो गए, टकराव शुरू हो गए, और उसी का परिणाम रहा संथाल विद्रोह, ठीक है। तो ये बेसिकली संथाल विद्रोह हम कह सकते हैं कि आर्थिक कारणों से उत्पन्न हुआ, लेकिन बाद में इसका लक्ष्य हो गया अंग्रेजी शासन को समाप्त करना, लेकिन अंग्रेजों ने इसे आसानी से समाप्त कर दिया इस विद्रोह को। फिर नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ से अठारह सौ साठ। नेता कौन है इसके? नेता है तिरूस सिंह। क्षेत्र है बिहार और बंगाल। और इंपॉर्टेंट बात, दीनबंधु मिश्रा के उपन्यास जिसका नाम है नील दर्पण, उसमें इस विद्रोह का उल्लेख किया गया है। आगे देखो साथियों, आगे देख लेते हैं लास्ट पावना विद्रोह। पावना विद्रोह है अठारह सौ तिहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर, ठीक है, पावना विद्रोह। और अगर हम ये देखें कि पावना विद्रोह हुआ कहाँ पर है साथियों, तो पावना विद्रोह आप देख सकते हैं, पावना विद्रोह हुआ है बंगाल में, ठीक है, बंगाल में हुआ है पावना विद्रोह। और इस विद्रोह के नेता हैं ईशान चंद्र राय एवं शंभूपाल। पावना विद्रोह के दौरान हिंदू पैट्रियट नामक अखबार और अमृत बाजार पत्रिका के साथ खुलकर आ, आ, मतलब पावना विद्रोह के दौरान हिंदू पैट्रियट नामक अखबार और अमृत बाजार पत्रिका ने खुलकर जमींदारों का समर्थन किया। ये जो आप अमृत बाजार पत्रिका देख रहे हैं ना, इसी का एक रूप हमें आज भी देखने को मिलता है, जिसे हम लोग कहते हैं एबीपी न्यूज़। आपने जरूर से सुना होगा, एबीपी न्यूज़ आता है टीवी पे। तो एबीपी न्यूज़ जो है ये कुछ और नहीं है, ये अमृत बाजार पत्रिका ही है, <coughs> ठीक है, जो पहले मैगजीन के फॉर्म में आती थी, अब वो जो है सोशल मीडिया पर भी है और टीवी पर भी हमें दिखता है। तो वही है एबीपी न्यूज़ यानी अमृत बाजार पत्रिका। तो ये हुआ साथियों आज का हमारा वीडियो, और भी इसमें हम वीडियो बनाएंगे, इस पूरे टॉपिक को कवर करेंगे और फिर ये टॉपिक हमारा हो जाएगा समाप्त। मिलते हैं अगली क्लास में साथियों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।